नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर 100 स्क्वाइर फूट सलैब यानि छट को ढलवार हैं तो मिटल के साथ साथ लिवर का कोष्ट टोटल कितना परने वाला है एटू जेट काफी ज्यादा इंपोर्टेंट वीडियो है तो लास तक जरूर द स्टील का जो साथ रहेगा स्लैब के लिए और स्लैब बीम के लिए ठीक है तो वह 10 mm आपका स्लैब के लिए रहेगा और 12 mm बीम के लिए रहेगा ठीक है और स्टीरप के लिए आपका 8 mm रहेगा अब बात कर लेते हो कि इसमें जो मसाला बनेगा हुआ है ट्वेंटी कॉंक्रिंट ग्रेट का बनेगा जिसका रेशिय होता है एक डेर तीन एक बैग शीमेंट डेर बैग आपका शेंड और तीन बैग आपका गिट्टी इसी रेशियो से मसाला बनता है जो कि बेस्ट और सेप माला जाता है ठीक है तो मेटेरियल में हम सबसे पहले सिमेंट का जानेंगे तो सिमेंट में हमें च्छत के लिए दस बैग लग जाएगा और जो बीम रहेगा फ्लोर बीम यानि च्छत बीम उसमें आपका चार बैग लग जाएगा टूटल हमारा यह हो जाएगा चौदा बैग चार सु रुप्यावी एक बैग का कीमत है उसके अनुसारिया पाच हजार छे सु रुप्याव आपका चिमेंट के उपर जाएगा खर्चा अगर बात कर ले बालू रिभर सेंट तो स्लैब के लिए च्छत के लिए ठाड़ा शी अप्टी प्लस फ्लोर बीम यानि च्छत का जो बीम डलाएगा उसमें आपका साथ सी एप्टी तो टोटल यह हो जाएगा 25 यानि 18 सी एप्टी का कीमत अगर बात कर ले एक सी एप्टी का हमारे एडिया में तो 75 रुपीज है आपके एडिया में यह 5-10 रुप्या बैरी कर सकता है बिहा रिजन में 70-70 रुप्या है ठीक है तो यह टोटल हो जाएगा 1875 रुप्या का बाल ठीक है गिट्टी का अगर बात कर ले एग्रिकेट तो स्लैब के लिए आपका 35 सी एप्टी क्यूबिक फूट और बीम के लिए जचत में बीम ढलाएगा ढलाएगा उसके लिए 14 सी एप्टी टोटल यह 49 यानि 49 सी एप्टी हो जाएगा रेट हमारे एडिया में फिलाल 45 रुपिया से 100 रुपिया पड़ता है आपके एडिया में 10 से 20 रुपिया वैरे करेगा तो यह 49 क्यूबिक फूट बालों का 11,000 4,410 रुपिया पड़ जाएगा सरिया का अगर बात कर लें इस्टील का तो स्लैब के लिए 75 कीजी बीम के लिए स्लैब बीम के लिए 48 कीजी और एस्टीरप के लिए 26 कीजी तो स्लैब में हम 10 रुपिया यूज करेंगे ठीक है 10 रुपिया का 75 कीजी बीम में हमारा 12 रुपिया चार सरिया ठीक है 48 कीजी का और एस्टीरप में 8 रुपिया जो 26 कीजी का तो टोटल जोरने के बाद यह हमारा आजाएगा 149 कीजी यानि की डेर कुम टर रेट 80 रुपिया एक केजी का आपके एरिया में थोरा भूती है कम बेसी हो सकता है पान से दस रुपिया तो असिर पैक अनुसार 189 कीजी का 11,920 रुपिया सरिया के उपर एस्टील के उपर जाएगा साथ साथ हम लोग वाटर प्रूप केमकल एजेंट मिलाते हैं जो की कॉंक्रिंट मजबुत बनता है हमारा चाथ मजबुत तो उसके लिए हम 200 ml एक बैग में लेते हैं ठीक है तो यह 200 ml को लीटर में चेंज कर लेंगे तो 0.200 लीटर गुने हमारा टोटल कितना है 14 बैग है तो 14 से जब गुना कर देंगे तो यह क्वांटिटी हमारा इंकल के आजाएगा 3 लीटर वाटर प्रूब केमकल एजेंट जो की डॉक्टर फिक्सिट का एल डवलू प्लस एक सो एक ठीक है यह रेट 155 रुपे तो यह हो जाएगा 400 465 रुपे एलेक्ट्रिक फिटिंग जो फैन बॉक्स बगरा लगाते हैं और पीवी सी पॉइंट चाथ ढालने टाइम पे शेट्रिंग के साथ साथ वह आपका एप्रॉक्स 300 रुपया का मिटरियल और 200 रुपया लेवर चार्ज तो यह पांसो से साथ सु रुपया पर जाएगा टूटा ठीक है अब हम बात कर लेते हैं लेवर प्लॉस से ट्रिंग तो शौव स्कॉयर फूट है हमारफ एडरिया में 40 से 45 रुपय लेता है लेवर प्लॉस से ट्रिंग का तो हम 45 रुपय ले रहे हैं तो यह हो जाएगा दोस्तो 4,500 रुपया यानिकी आपके एडरिया में 10-20 रुपया भैडरी करेगा कहीं-कहीं 80, कहीं-कहीं 120 ठीक है? कहीं-कहीं 60 फिलाल 42 रुपया हम लेके चला आपके लिए हम जो भी रहे गुना कर लीज़ेगा जब हम टोटल को एड कर देंगे तो एड करने के बाद यह आएगा 29,270 रुपया के आसपास जाएगा एक्स्टा खर्चा गर 10 पर देंगे एक्स्टा तो यह 30 से 31,000 पर जाएगा ठीक है तो फिलाल इस वीडियो में इतना है अगर कॉमेंट किजिएगा तो यह कैसे आया कैलकुलेशन इस पर हम एक वीडियो प्रॉपर बना देंगे ठीक है तो चैनल को सस्क्राइब करके सपोर्ट जरूर किजिएगा चली मिलते हैं अगले वीडियो में जब तक लिए दोस्तु जाहिंद